नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है vijay kumar, आप देख रहे हैं comics Pitara चैनल को। दोस्तों, हम लोग कॉमिक्स पढ़ रहे थे rajkosh ke lootere, जो कि bankelal की कॉमिक्स है। इसका पहला पार्ट मैंने अपने चैनल पे अपलोड कर दिया है। पहले पार्ट में मैंने इस कॉमिक्स को 15 पेज तक कवर कर दिया था। अब इस पार्ट में इसके आगे कहानी को शुरू करते हैं। उस दिन हमारे बहुत से साथी मारे गए और फिर हमें सरदार के साथ उस जगह से भागना पड़ा। सुल्तान सिंह भी हमारे साथ था। हम एक जंगल में सुरक्षित पहुंच गए थे, लेकिन दल का सरदार बनने के लालच में सुल्तान सिंह ने संग्राम सिंह की हत्या कर दी। आ, सुल्तान धोखा! <laughs> अब मैं सरदार बनूंगा। और इस तरह सुल्तान सिंह दल का सरदार बन गया। ओह, तो मेरे पिता का हत्यारा ये सुल्तान सिंह है। सुल्तान, मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा, कभी नहीं। ठहरो छोटे ठाकुर, सुल्तान सिंह को मारने का समय अभी नहीं आया है, इसके लिए तुम्हें प्रतीक्षा करनी होगी। नहीं, मैं एक दिन भी प्रतीक्षा नहीं कर सकता। बुद्धि से काम लो छोटे ठाकुर, अभी दल के लोगों को अपने साथ मिलाना है। बंटवारे के नाम पर हम लोगों को सुल्तान सिंह के खिलाफ कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन सुल्तान सिंह का अधिक दिन जीवित रहना मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। तुम्हें अधिक दिन प्रतीक्षा नहीं करनी पड़ेगी। उधर दौलतपुर के राजा धनराज सिंह डाकू सुल्तान सिंह से बेह-, बेहद भयभीत थे। महाराज, आप बिल्कुल भी चिंता ना करें, मैंने राजकोष की सुरक्षा का ऐसा प्रबंध कर दिया है कि सुल्तान सिंह कभी उसकी परछाई भी नहीं छू सकता। नहीं, हमें अब किसी पर विश्वास नहीं होता। उस, उसने अनेक राज्य के राजकोषों को चुटकी बजाते ही लूट लिया है। महाराज, मैं पूरी सेना राजकोष की सुरक्षा पर लगा, लगा देता हूँ। नहीं, तब भी शायद हम राजकोष की रक्षा ना कर पाएंगे। और फिर कुछ सोचकर राजा धनराज सिंह ने कहा, मंत्री, मंत्री जी, हमने सुना है कि विशालगढ़ के राजा विक्रम सिंह ने अपने राजकोष को बहुत सुरक्षित ढंग से रखा है। हाँ महाराज, हमारे गुप्तचरों ने भी ऐसी ही सूचना दी है और अभी तक सुल्तान सिंह ने विशालगढ़ के राजकोष को लूटने की कोशिश भी नहीं की है। शायद वो भी उस राजकोष को लूटने से डरता है। मंत्री जी, मैं सोचता हूँ कि हम भी अपने राजकोष की बहुमूल्य वस्तुएं, हीरे जवाहरात उनके राजकोष में रख दें। राजा विक्रम सिंह हमारे अच्छे मित्र हैं। आप ठीक सोच रहे हैं महाराज, हमें ऐसा ही करना चाहिए। तो ठीक है, आज ही अपने राजकोष की बहुमूल्य वस्तुएं विशालगढ़ भेजने का प्रबंध करो, लेकिन ये सब काम बहुत होशियारी से होना चाहिए। महाराज, मैं सभी वस्तुएं ऐसे गुप्त, ऐसे गुप्त ढंग से विशालगढ़ भेजूंगा कि किसी को कानो कान भी खबर नहीं होगी। और फिर तीर्थयात्रियों के रूप में सैनिकों का एक दल बहुमूल्य वस्तुओं को लेकर विशालगढ़ की ओर रवाना हो गया। और फिर देखते ही देखते अन्य निकटवर्ती राजाओं ने भी गुप्त रूप से अपना राजकोष विशालगढ़ भेज दिया।
राजा विक्रम सिंह अपने दरबार में बैठे थे कि नरसिंहपुर का एक सैनिक उनके सामने पहुंचा। महाराज की जय हो। नरसिंहपुर के राजा रंजन सिंह ने अपना राजकोष सुरक्षित रखने के लिए भेजा है। महामंत्री धर्म सिंह नरसिंहपुर के राजकोष को भी अपने राजकोष के साथ सुरक्षित रखवा दो। जो आज्ञा महाराज। और फिर नरसिंहपुर का राजकोष भी विशालगढ़ के राजकोष के साथ रखवा दिया गया। एक दिन महामंत्री अनेक राज्यों के राजकोष विशालगढ़ पहुंच चुके हैं। अब इन राजकोषों को सुरक्षित रखना हमारी प्रतिष्ठा का प्रश्न बन गया है। महाराज, आप बिल्कुल चिंता ना करें, हमारा सारा राजकोष पूरी तरह सुरक्षित है, कोई चिड़िया भी वहां पर नहीं मार सकती। चिंता मत करो, एक बार जरा सा मौका लगने दो, सारा बोझ हल्का कर दूंगा। और इस बात से बेखबर एक दिन डाकू सुल्तान सिंह ने राजकोष लूटने के लिए नरसिंहपुर की ओर कूच किया। सुना है नरसिंहपुर के राजा के पास हीरे जवाहरातों का बेशकीमती राजकोष है। हाँ सरदार, ये भी सुना है कि उसने उसके पास बहुत अधिक सैनिक भी नहीं है। फिर तो ये सारा राजकोष बहुत आसानी से हमारे हाथ में आ जाएगा। <laughs> कुत्ता फिर सारे लूट के माल के तीन हिस्से अपने पास रख लेगा। नरसिंहपुर में राजकोष भवन के पास पहुंचते ही सुल्तान सिंह ने हमला बोल दिया। इन थोड़े से सैनिकों तो सैनिकों को तो पलक झपकते मौत के घाट उतारकर मैं सारा राजकोष लूट लूंगा। जय भवानी, जय भवानी। लेकिन जब डाकुओं ने उन सैनिकों को मारना शुरू किया तो हमें मत मारो, हम हथियार डाल देते हैं, हम दरवाज़ा खोल देते हैं, आप सब कुछ ले जाएं। सैनिकों ने भवन के दरवाजे खोल दिए और सुल्तान सिंह धड़धड़ाता हुआ महल में प्रवेश कर, भीतर प्रविष्ट हुआ। लेकिन जब उसे थोड़ी सी स्वर्ण मुद्राओं के अलावा कुछ भी नहीं मिला तो वो आग बबूला हो उठा। लाखन सिंह, यहाँ तो कुछ भी नहीं है, सारा राजकोष कहाँ गया? लगता है राजकोष ने, राजा ने राजकोष को कहीं छिपाया है, छिपा दिया है। लाखन सिंह, ऐसा कभी नहीं हुआ है कि सुल्तान को खाली हाथ लौटना पड़ रहा हो और से ही राजा ने सारा धन कहीं छिपा कर रखा है। घेर लो साथियों इन सैनिकों को और इनसे पूछो राजा ने रा, राजकोष कहाँ छिपाया है। सरदार, हमें मत मारो, हमें छोड़ दो, महाराज ने सारा राजकोष विशालगढ़ में सुरक्षित रखा है। विशालगढ़? हाँ सरदार, हमारे राजा ने ही नहीं बल्कि दूसरे सभी राजाओं ने भी अपने अपना अपना राजकोष विशालगढ़ में सुरक्षित रख छोड़ा है। वापस चलो साथियों, सभी डाकू वापस लौट पड़े।
उस दिन सुल्तान सिंह ने अपने साथियों से कहा, साथियों, आज हमें पहली बार असफलता का मुंह देखना पड़ा है, लेकिन अब हमें एक बहुत बड़ी सफलता भी हाथ लगेगी। हम कुछ ही दिनों में विशालगढ़ पर आक्रमण करके एक साथ बहुत से राज्यों का राजकोष लूट लेंगे, लेकिन मैं तुम्हें उस राजकोष को नहीं लेने दूंगा। लेकिन सरदार, हमें विशालगढ़ के राजमहल पर आक्रमण करने से पहले वहां की सुरक्षा व्यवस्था की जानकारी अवश्य ले लेनी चाहिए, क्योंकि जब वहां पर बहुत से राज्यों का राजकोष रखा गया है तो अवश्य ही उसकी सुरक्षा की बहुत मजबूत व्यवस्था भी की गई होगी। लाखन सिंह ठीक कहते हैं सरदार। ठीक है, कल कुछ लोग वेश बदलकर विशालगढ़ जाएंगे और राजकोष को सुरक्षा व्यवस्था का पता करेंगे। और अगले दिन लाखन सिंह और मंगल सिंह वेश बदलकर विशालगढ़ की ओर चल दिए। उधर विशालगढ़ के राजमहल में राजा विक्रम सिंह गहरी चिंता में डूबे थे। आधी रात बीत बीत चुकी थी, लेकिन विक्रम सिंह को नींद नहीं आ रही थी। निसंदेह महामंत्री ने राजकोष की सुदृढ़ निसंदेह महामंत्री ने राजकोष की सुदृढ़ सुरक्षा की है, लेकिन फिर भी किसी दिन सुल्तान सिंह किसी तरह सारे राजकोष को लूट ला लूट ले जाने में सफल हो गया तो तो मैं उन राजाओं को मैं तो तो मैं उन राजाओं का धन कैसे लौटाऊंगा? विशालगढ़ की एक एक ईंट भी बेच दूंगा तो भी उनका राजकोष नहीं लौटा पाऊंगा। मुझे इस राजकोष की अतिरिक्त सुरक्षा व्यवस्था करनी होगी। कल सुबह ही मैं महामंत्री से अधिक सुरक्षा के लिए मैं मैं सुबह ही मैं महामंत्री से अधिक सुरक्षा करने के लिए कहूँगा। और अगले दिन सुबह होते ही राजा विक्रम सिंह ने महामंत्री धर्म सिंह से कहा, महामंत्री, हम चाहते हैं कि विशालगढ़ और दूसरे राज्यों के राजकोष की अधिक सुरक्षा करने के लिए राजमहल में जगह जगह घंटियां लगा दी जाएं, ताकि खतरा होने पर उन घंटियों के बजाते ही विशालगढ़ की पूरी सेना सतर्क होकर उन डाकुओं पर टूट पड़े। और bankelal, तुम समय समय पर जाकर राजकोष की व्यवस्था देखा करो, ताकि कोई भी गड़बड़ होने पर खतरे की घंटियां बजाकर सेनापति को सूचना दे सको। आप चिंता ना करें, मैं एक एक पहर के बाद राजकोष को जाकर देखता रहूंगा। राजा विक्रम सिंह के पास वे राजा विक्रम सिंह के पास से वापस लौटते हुए bankelal उस राजकोष को उड़ा लेने की योजना बनाकर मन ही मन खुश हो रहा था। उधर लाखन सिंह और मंगल सिंह ने लौटकर विशालगढ़ के विशालगढ़ के राजकोष के बारे में सुल्तान सिंह को बताया। सरदार, उस राजकोष के बारे में राजा विक्रम सिंह के अलावा महामंत्री सेनापति और एक विशेष व्यक्ति bankelal ही जानते हैं, जो इस समय विशालगढ़ के अतिथि गृह में रह रहे हैं। bankelal? लाखन सिंह, अगर इस bankelal को पकड़ लिया जाए तो हमें राजकोष का रास्ता मालूम हो सकता है। हाँ सरदार, तो फिर देर किस लिए? आज रात ही bankelal को अतिथि गृह से उठा लाया जाए। हम उससे पूरा हम उससे पूछकर राजकोष को लूट लेंगे। लेकिन कुत्ते, इस बार मैं तुम्हें राजकोष नहीं लेने दूंगा। इस बार सारा राजकोष मेरा होगा।
और फिर उस रात लाखन सिंह, मंगल सिंह और कुछ डाकू अतिथि गृह के पास पहुंचे। छोटे ठाकुर, मैंने खिड़की में रस्सी का फंदा फंसा दिया है, अब तुम जल्दी से ऊपर चढ़कर bankelal को उठा लाओ। और रस्सी के सहारे मंगल सिंह और कुछ डाकू ऊपर चढ़ गए। उधर अतिथि गृह में कोमल गद्दों पर लेटे bankelal की आंखों में नींद का नाम नहीं था। उसकी आंखों के सामने विशालगढ़ का राजकोष घूम रहा था। और तभी bankelal की आंखें खुल गई। ये क-, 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 कौन है? तुम लोग यहाँ कैसे आए? हम तुम्हें लेने आए हैं। अगर तुमने शोर मचाया तो अभी खंजर घोंप देंगे। क-, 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 क्या, क्या चाहते हो तुम? मेरे पास कोई राजकोष नहीं, मैंने राजकोष की चोरी नहीं की। चुपचाप हमारे साथ चलो, अगर जरा भी बोले तो गर्दन अलग कर दूंगा। और फिर रस्सी के सहारे नीचे उतरकर डाकू bankelal को जंगल में ले गए। अभी तो राजकोष मेरे हाथ में नहीं लगा और ये डाकू मेरे पीछे लग गए। हे बजरंगबली, मेरी रक्षा करना, जय हनुमान। कुछ देर में डाकुओं ने bankelal को सुल्तान के सामने पेश किया। सरदार, ये bankelal है, इसे उस, उस राजकोष की सुरक्षा के बारे में सब कुछ पता है। अरे बाप रे, कहाँ फंस गया? बहुत अच्छा bankelal, हमें उस राजकोष के बारे में सब कुछ सच सच बता दो, नहीं तो हम तुम्हारे खूबसूरत सिर धड़ से अलग कर देंगे। जब bankelal कुछ नहीं बोला तो बोलो bankelal, राजा विक्रम सिंह ने राजकोष की सुरक्षा का क्या प्रबंध किया है? मैं, मुझे कुछ नहीं मालूम, महाराज ने मुझे कुछ नहीं बताया। अच्छा, तो तुम ऐसे नहीं बताओगे? लाखन सिंह, bankelal के हाथ काट दो। हाय मेरे प्यारे प्यारे हाथ। सरदार, बताता हूँ, अभी बताता हूँ। पहले ये वादा करो कि अगर मेरे हाथ नहीं कटेंगे तो अगर हाथ कट जाएंगे तो मैं हलवा पूरी मिठाई कैसे खाऊंगा? और फिर bankelal ने डरते डरते सारी सुरक्षा व्यवस्था सुल्तान सिंह को बता दी। लेकिन सरदार, आप मेरी सहायता के बिना उस राजकोष तक नहीं पहुंच सकोगे, और अगर आप मेरी सहायता चाहते हो तो मुझे लूट के माल में से आधा हिस्सा देना होगा। bankelal, तुम सुल्तान सिंह से आधा हिस्सा मांग रहे हो, हम तुम्हारी जुबान काट लेंगे। सोच लो सरदार, अगर आपने मेरी जुबान काट दी तो राज, राजकोष तक पहुंचाने की जानकारी कौन देगा? बहुत चलो, बहुत चालाक मालूम देता है। एक बार राजकोष मेरे हाथ लग जाए फिर सारी चालाकी निकाल दूंगा। अच्छा bankelal, मैं तुम्हें राजकोष का दसवां हिस्सा दूंगा, लेकिन अभी भी तुमने इनकार किया तो अभी तुम्हारी गर्दन अलग कट, अलग कर दूंगा। अरे बाप रे बेटा बाके, जो मिलता है चुपचाप ले ले। यहाँ, यहाँ तो गर्दन भी धड़ से अलग होती दिखाई पड़ रही है। सरदार, मुझे आपकी बात मंजूर है। तो ठीक है, राजकोष लूटने के बाद तुम्हारा हिस्सा नगर के बाहर शिव के पुराने मंदिर में पहुंचा देंगे। राजकोष की सुर-, राजकोष की सुरक्षा के बारे में bankelal से सारी बातें पूछकर सुल्तान सिंह ने उसे फिर विशालगढ़ पहुंचा दिया।
सुल्तान सिंह की बताई गई योजना के अनुसार अगली रात bankelal ने महल में लगी घंटियों के रस्सियों को काट दिया। ये रस्सी भी कट गई, अब ना रहेगी रस्सी और ना बजेगी घंटी। सेना को राज की सेना को Rajkosh ke लूटने का भी पता नहीं चला। हे भगवान, यदि सुल्तान सिंह Rajkosh लूटने में सफल हो गया तो मैं अपने हिस्से में से तेरे मंदिर में चांदी का दीपक जलाऊंगा। रात के दूसरे पहर ही सुल्तान सिंह ने राजमहल पर चुपचाप आक्रमण कर दिया। राजमहल के दरवाजे पर खड़े सैनिकों को मारकर सुल्तान सिंह ने भीतर प्रवेश किया। ओह, डाकू डाकू आ गए, तुरंत खतरे की घंटियां बजाओ। अरे ये घंटियां तो बजती ही नहीं, रस्सियां कटी हुई हैं। और फिर कुछ ही देर में सुल्तान सिंह अपने साथियों के साथ तालाब के तालाब के किनारे पहुंच गया। सरदार, अब इस तालाब को कैसे पार करेंगे? इस तालाब में तो भयंकर मगरमच्छ तैर रहे हैं। ठहरो लाखन सिंह, bankelal ने हमें किसी कील को घुमाने के लिए कहा था। हाँ, याद आया। ओह, ये रही वे कीलें। हाँ, यही है वो कील जिसे घुमाने से यहाँ पुल बन जाएगा। और फिर सुल्तान सिंह की कील घुमाते ही तालाब पर एक पुल बन गया। पुल द्वारा तालाब को पार कर सुल्तान सिंह विशाल कक्ष के सामने पहुंचा। पलक झपकते ही डाकुओं ने द्वार पर खड़े सैनिकों को मारकर विशाल कक्ष का द्वार खोल दिया। अभी कुछ डाकुओं ने भीतर प्रवेश किया ही था कि आ, मैं जल गया, आ, बचाओ। ठहरो साथियों, आगे मत बढ़ो, ये दरवाजा नहीं मौत का कुआं है। तभी सुल्तान सिंह ने कुछ सोचा। यहाँ पर bankelal ने कोई चीज़ घुमाने के लिए कहा था। हाँ, वो रही कल, मैं अभी उसे घुमाता हूँ। और ये सोचकर सुल्तान सिंह उस कल की ओर बढ़ा। bankelal द्वारा बताई bankelal द्वारा बताई कल को घुमाकर सुल्तान सिंह ने तिलस्मी आग को बंद कर दिया। साथियों, अब तुम सब निडर होकर अंदर जा सकते हो। फिर तो सभी डाकू Rajkosh पर टूट पड़े। साथियों, सारा Rajkosh उठा लो, जल्दी उठाओ। इतनी सारी स्वर्ण मुद्राएं, इतने हीरे जवाहरात मैंने अपने जीवन में कभी नहीं देखे। मैं तो बस हीरे हीरे ही हीरे उठाऊंगा। और फिर सारा Rajkosh लेकर सुल्तान सिंह वहां से निकल गया। और जब राजा विक्रम सिंह को कुछ सैनिकों ने Rajkosh लूट लिए जाने की सूचना दी, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। यदि डाकुओं ने हमला किया था तो घंटियां क्यों नहीं बजाई गई? महाराज, हमने घंटियां बजाने की बहुत कोशिश की, लेकिन लेकिन लगता था किसी ने पहले से ही घंटियों के रस्सियों को काट रखी थी। घंटियों की रस्सियां काट दी थी, लेकिन किसने? महामंत्री, तुम उस नमकहराम का पता करो, हम उसे फांसी की सजा देंगे। महाराज, घंटियों के रस्सियों काटने वाला अवश्य कोई महल का आदमी होगा। फांसी? बाप रे, मुझे अभी खिसक कर शिव के पुराने मंदिर में पहुंचना चाहिए। अगर राजा को पता चल गया तो।
तभी राजा विक्रम सिंह ने सेनापति से कहा, सेनापति, तुरंत सेना को आदेश दो कि वे डाकुओं का पीछा करें, देश विदेश का कोना कोना छान मारें। मुझे सुल्तान सिंह ज़िंदा या मुर्दा चाहिए। महाराज, मैं पहले उन डाकुओं की तलाश में सेना भेज चुका हूँ। राजा विक्रम सिंह को सेनापति से बातें करते देख बाकेलाल सिसकने लगा, लेकिन तभी बाकेलाल, तुम ऐसे चुपके से कहाँ जा रहे हो? मारे गए। महाराज, मैं अपने तरीके से उन डाकुओं को पकड़ने जा रहा हूँ। शाबाश बाकेलाल, हमें तुमसे यही आशा थी। बाकेलाल जल्दी जल्दी वहाँ से चल दिया, बच गए, नहीं तो राजा अभी, नहीं तो राजा अभी पकड़ लेता। चलो बेटा बाकेलाल, भाग लो यहाँ से, सिर पर पांव रखकर। और उधर विशालगढ़ के बाहर पुनारे बाहर पुराने शिव मंदिर में, साथियों, आज की लूट के माल के तीन हिस्सों में तीन हिस्से मैं लेता हूँ अब, और एक चौथाई हिस्से को तुम सब आपस में बांट लो। बाकेलाल को कुछ नहीं मिलेगा, मैं उसे आते ही कत्ल कर दूंगा। ठहरो सरदार, इस बार लूट के माल में सबको बराबर हिस्सा देना होगा। मंगल सिंह, जानते हो तुम क्या कह रहे हो? सरदार, मैं अपना हक मांग रहा हूँ और अपना हक मांगना कोई अपराध नहीं है। ओह, लगता है मंगल सिंह की मौत आई है। खामोश गुस्ताख, हम तुम्हें ज़िंदा नहीं छोड़ेंगे, तुम बागी हो गए हो। साथियों, मंगल सिंह को बगावत की सजा दो। सुल्तान सिंह का आदेश पाते ही कुछ डाकू मंगल सिंह की ओर बढ़े, लेकिन तभी सरदार, खबरदार, कोई मंगल सिंह को हाथ नहीं लगाएगा। वो ठीक कह रहा है, हम सबको बराबर का हिस्सा मिलना चाहिए। हाँ हाँ, हमें बराबर का हिस्सा मिलना चाहिए। साथियों, ये सब बागी हो गए हैं, इन सबको मौत के घाट उतार दो। सुल्तान सिंह, मुझे भी आज तुमसे अपने पिता की हत्या का बदला लेना है। और फिर सब डाकू एक दूसरे पर टूट पड़े। कुछ ही देर में बहुत से डाकू मारे गए। तभी घायल मंगल सिंह ने सुल्तान सिंह के पेट में तलवार घोंप दी। आह, मर गया। आह, घायल मंगल सिंह भी गिरकर मर गया। जब बाकेलाल वहां पहुंचा तो लगभग सभी डाकू लड़कर मर चुके थे। कुछ डाकू कुछ कुछ घायल डाकू तड़प रहे थे। अरे वाह, ऊपर वाले, आज तो तूने पूरा छप्पर फाड़ कर ही खजाना दे दिया। आह बाकेलाल, मेरे पेट से ये तलवार निकाल दो। आह, लेकिन जैसे ही बाकेलाल ने सुल्तान सिंह के पेट से तलवार खींची, तभी महाराज वो रहे वो रहे अपने बाकेलाल जी, शायद उन्होंने अकेले ही सारे डाकुओं को मार डाला है। आह, मर गया। बाकेलाल, तुम बहुत बहादुर हो, हम तुम्हें बहुत इनाम देंगे। तुमने सारा राजकोष बचाकर हमें अपमानित होने से बचा लिया। और और फिर मारे गए बे, बे, बेटा बाके, अगर ये सब थोड़ी देर ना आते तो आज सारा राजकोष तेरा ही होता। आज तो इन्होंने योजना के नहीं, तेरी ही टांग तोड़ी है।
और जब bankelal राजा विक्रम सिंह के साथ वापस लौटा तो नगर के लोग उसकी जय जयकार कर रहे थे, लेकिन bankelal कुछ और ही सोच रहा था। bankelal की जय हो, bankelal अमर रहे। मेरा बेड़ा गर्क हो गया और ये सब मेरी जय बोल रहे हैं। हाय, सारा राजकोष मुझे मिल गया होता तो मैं भी राजा बन गया होता। इसी के साथ ये कहानी यहीं खत्म होती है। तो मिलेंगे आपसे एक और नई comics में, तब तक के लिए बाय। वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना और जहां इस वीडियो की ज़रूरत हो वहां इसको शेयर ज़रूर कर देना। Thanks for watching my videos.